Canada visitor visa, Canada tourist visa, Canada student visa, Canada spouse visa. अगर आप अपने रिजल्ट की वेट कर रहे हो, आईआरसीसी ने processing time change किया है, ठीक है, कितना चेंज किया है वो डिस्कस करेंगे, बट कब तक आपको वरी करने की जरूरत नहीं है, कितने दिनों तक का आपको अपने रिजल्ट की वेट करनी चाहिए, उसके बाद आप क्या मूव ऑफ एक्शन ले सकते हो जो विजिटर वीजा वाले हैं या टूरिस्ट वीजा वाले हैं। स्पाउस को कब तक अपनी एप्लीकेशन के बारे में वरी करने की जरूरत नहीं है, या आपने एलएमआई के ऊपर वर्क परमिट लगाया हुआ है, क्या करंट सिनेरियो चल रहा है, क्या वीजा ट्रेंड है, processing time जो चेंज हुआ है वो कितना है, किन लोगों को वरी करने की जरूरत है, नए लोगों के लिए क्या एडवाइस है, डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। किसी भी तरह की वीजा फाइलिंग में हेल्प चाहिए, अपनी प्रोफाइल डिस्कस करना चाहते हो, आप अपना केस अप्लाई करना चाहते हो, तो हमारा नंबर यहाँ पर फ्लैश कर रहा है, you can contact us any time. Visitor visa, tourist visa 114 days, 114 दिन का समय आपको लगेगा अगर आपने अपने Visitor visa apply करना है या Tourist visa apply करना है। अब जिनकी भी एप्लीकेशन लगी हुई है, मैं कोई यहाँ पर मंथ डिस्क्लोज नहीं करूंगा, चाहे वो जून की है चाहे वो जुलाई की है। अगर आपकी एप्लीकेशन को 114 बिजनेस डेज नहीं हुए हैं तो आपको वरी करने की जरूरत नहीं है, आप नॉर्मल टाइम फ्रेम में हैं। अगर आपकी एप्लीकेशन को 114 वर्किंग डेज हो गए हैं सैटरडे संडे निकाल के, तो आपकी एप्लीकेशन शायद हो सकता है बैकलॉग में चली गई है। उसका क्या करना है वो आगे मैं डिस्कस करूंगा। बट जितने भी नए लोग अप्लाई कर रहे हैं, 114 दिन आईआरसीसी कह रही है, बट कुछ रैंडम केसेस में रिजल्ट पहले भी आ जाता है। यहाँ पर आप स्क्रीन पर कुछ रिजल्ट्स देख सकते हो, जैसे अक्टूबर का रिजल्ट भी अक्टूबर में आया है। तो जब आपके बायोमेट्रिक्स हो जाते हैं, you can expect your result any time. But जो एक आईआरसीसी का टाइम होता है वो ये चीज बोलते हैं कि एप्लीकेशन का लॉट हमारे पास काफी है, बैकलॉग भी इंक्रीज हुआ है, तो इतना मैक्सिमम टाइम आपको लग सकता है। जिन्हों लोग जिन्होंने भी अप्लाई किया है एटलीस्ट एक से 114 दिन वेट करें। जिनका टाइम हो चुका है, वीडियो के लास्ट में बात करूंगा क्या वो सोल्यूशन कर सकते हैं। स्टूडेंट वीजा की बात करूं तो सेवन वीक्स है, but result as usual four to five weeks में आ रहे हैं। कुछ केसेस में ज्यादा टाइम लग रहा है, बट जो लेटेस्ट processing time है वो सेवन वीक्स है। Same super visa hundred plus days है। तो अगर आपने सुपर वीजा अप्लाई किया हुआ है, आपने पेरेंट्स की इंश्योरेंस वगैरह बाय की हुई है, ट्रैवल डेट जो डाली है जब तक वो नहीं चली जाती तो आपको घबराने की बात नहीं है। और जो नए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे वो Visitor visa है चाहे वो सुपर वीजा है, अपनी ट्रैवल डेट एटलीस्ट फरवरी, जनवरी या फिर मार्च की रखें तो चीज़ें एक्सप्लेन करनी आपको आसान हो जाएंगी अगर आईआरसीसी टाइम भी लेती है। अगर मैं वर्क परमिट की एप्लीकेशंस की बात करूं तो उनको बहुत टाइम लग रहा है। नियर अबाउट एवरेज एप्लीकेशन को सेवन टू एट मंथ लग रहे हैं, बट अगर किसी का फास्ट रिजल्ट आ रहा है तो एटलीस्ट मैक्सिमम दो से ढाई मंथ उसको भी लग रहे हैं। तो अगर आपकी एप्लीकेशन क्यू में है, मई की लगी हुई है, ठीक है, आपकी अप्रैल की लगी हुई है, तो घबराने की बात नहीं है। जब तक ये वर्किंग डेज आपके कंप्लीट नहीं हो जाते तब तक आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं है। और ये है लेटेस्ट processing time Canada का, जो वेबसाइट के ऊपर कुछ दिन पहले उन्होंने अपडेट किया है। अब बात करेंगे जिनका टाइम कंप्लीट हो चुका है। आप वेब फॉर्म डाल सकते हो अगर आपके केस में कोई इमरजेंसी है, आपने ट्रैवल करना है, उस चीज़ को आप साथ में एक अटैचमेंट लगा के कवर लेटर लिख के एक्सप्लेन कर सकते हो। अगर आपका ट्रैवल प्लान चला गया है तो उसको आप दोबारा से लगाएं, ठीक है, और उतने दिनों का ही लगाएं। पर्पस कोशिश करें वही रखें। जो होटल बुकिंग वाले हैं वो तो न्यू ईयर क्रिसमस का नया ट्रैवल प्लान दे सकते हैं। सिटी भी सेम रखें, आपकी आइटनरी भी सेम रखें, उससे आपकी जो इंटेंशन है उनके ऊपर डाउट नहीं होगा। अगर किसी ने इनविटेशन के साथ अप्लाई किया है विजिटर वीज़ा और उनका जो टाइम जाने का वो चला गया है, तो कोशिश करें नेक्स्ट जो पहले आपका पर्पस था उसके साथ ही अप्लाई करें और आपका जो टाइम जाने का है वो दोबारा ले लें और नई इनविटेशन जो आपने लेनी है अपने कनाडा फ्रेंड से, रिलेटिव से, वो लेके साथ में अपडेट करें। अगर आप इनविटेशन से होटल बुकिंग में स्विच करेंगे तो एक अच्छी एक्सप्लेनेशन आपको देनी पड़ेगी। और जिनकी भी एप्लीकेशन बैकलॉग में चली गई है, स्पेशली बहुत सारे लोगों को डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वेस्ट आ रही है, मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था और उसके बाद रिजल्ट अच्छा आ रहा है अगर आपकी चीज़ें जेन्युइन पाई जाती है। मोस्ट ऑफ द जो लोग मिलिट्री में या पुलिस में, उनको डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वेस्ट आ रही है, ठीक है, वो प्रोवाइड कर रहे हैं और within two to three working weeks उनके रिजल्ट जो पॉजिटिव हैं वो आ रहे हैं। तो आप वेब फॉर्म के जरिए अपने केस की इंक्वायरी कर सकते हैं अगर आपकी एप्लीकेशन बैकलॉग में चली गई है। ट्रैवल प्लान आप अपडेट कर सकते हैं, यही चीज़ आप कर सकते हैं। और दूसरा जो मार्केट में नए वीज़े चले हुए हैं, जैसे फादर एंड सन का वीज़ा जो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि लगता है, वो चीज़ें हैं। स्पेशली तो कोई कैटेगरी नहीं होती है, वो एक कंबाइन एप्लीकेशन होती है। तो सभी के लिए ये चीज़ है कि जब तक आपका टाइम कंप्लीट नहीं हो जाता आपको वेट करना है। उसके बाद आप वेब फॉर्म डाल सकते हो, अपनी नई चीज़ें अपडेट कर सकते हो और जब चीज़ें अपडेट करेंगे तो उसके साथ आप एक रिक्वेस्ट भी लिख सकते हो कि आपकी जो एप्लीकेशन है एज सुन एज पॉसिबल जो प्रोसेस की जाए और जो आप अपना पर्पस है उसको इंजॉय कर सके। तो ये है पूरी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर ज़रूर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और किसी भी तरह की वीज़ा फाइलिंग में हेल्प चाहिए you can contact us any time. Thank you.